और दोस्तों जो सबसे last pin है उसे हम enable pin कहते हैं तो दोस्तों इस pin का बहुत ही important रोल होता है इस pin का काम होता है इस IC को enable करना क्योंकि दोस्तों जब तक यह IC enable नहीं होगा तब तक यह output voltage को generate नहीं करेगा तो दोस्तों इस IC को enable करने के लिए एक transistor का यूज किया जाता है आप देख सकते हो transistor का emitter pin है वो इस IC से connected है और जो transistor का collector pin है उसके अंदर power IC से 2.8V का supply दिया जा रहा है आप देख रहे हो इस तरह से और दोस्तों उसके बाद जो transistor का base है उसे power IC से connection किया गया है इस तरह से तो द always enable या glow नहीं होता है always आप display में light नहीं देखते हो जब आप mobile को यूज कर रहे हो तो भी mobile के अंदर light दिखाई देता है तो दोस्तों किसी में power button या volume button प्रेस करते हैं तब भी क्या होता है हमारा mobile का light हो ग्लो हो जाता है क्योंकि दोस्तों mobile का अंदर जो graphic है वो always आ रहा होता है तो दोस्तों एक on mobile के अंदर always graphic दिख रहा होता है लेकिन उसका जो lighting है वो on नहीं होने के कारण उसका जो graphic है उसको हम बाहर नहीं देख पाते हैं तो जब हम mobile के power button या volume button को प्रेस करते हैं तो उस time क्या होता है lighting का circuit है वो enable हो जाता है उसके बाद mobile का जो graphic है उसे हम देख पाते हैं तो दोस्तों जब हम mobile का किसी key या power button या volume button को प्रेस करते हैं तो उसका information जो mobile का अंदर का जो power IC है उसे होता है और power IC उसी time पर क्या कर देता है जो transistor का base है उसे enable कर देता है और इसको enable करने के बाद transistor के collector में 2.8 voltage है वो transistor होते हुए मतलब IC को चला जाता है और light IC क्या हो जाता है इनेबल हो जाता है और इनेबल होने के बाद जो जितने brightness हम अपने डिस्प्ले में सेट किया है उससे मताविके voltage को जैनेर करता है और output pin से उस voltage को supply कर देता है जो light है वो glue हो जाता है उसके बाद हम graphic को देख पाते हैं तो दोस्तों इस तरह से किसी भी mobile के अंदर जो light IC होता है वो काम को perform करता है तो दोस्तों यह था light IC का working process